Good afternoon to all of you. Gurukulam Indore के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Gurukulam Indore एक गुरुकुलम ज्ञान सीरीज आपके लिए लेकर आया है, जो एक सीरीज हमारी लगातार चल रही है, जिसमें हम छोटे-छोटे शॉर्ट वीडियो के माध्यम से आपको सारे करंट के टॉपिक कवर्स करवाते हैं, जो आपकी सभी one day exams, PCS exams, mains exam और इंटरव्यू तक में भी काम आएंगे। उसी गुरुकुलम ज्ञान सीरीज का अगला वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूं, जो कि है CDS पर। जी हां, आप सही समझ रहे हैं, CDS यानी कि चीफ डिफेंस स्टाफ पर आज मैं आपको सारी जानकारी दूंगा एक छोटे से वीडियो के माध्यम से। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि ये जनरल बिपिन रावत साहब जो हमारे देश के पहले CDS थे। देखिए, कल तमिलनाडु के कुन्नूर इलाके में हुई एक विमान दुर्घटना में जनरल बिपिन रावत साहब शहीद हो चुके हैं। ये एक राष्ट्रीय शोक का विषय है। Gurukulam Indore ने जनरल साहब को कल नम आंखों के साथ श्रद्धांजलि दी थी। आप सभी जो इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं सभी से यह विनती करूंगा कि ईश्वर से प्रार्थना करें कि जनरल बिपिन रावत साहब की दिवंगत आत्मा को शांति मिले, क्योंकि ये हमारे देश के सच्चे वीर सपूत थे। पूरा देश इस समय राष्ट्रीय शोक से ग्रसित है। चलिए बिपिन रावत साहब के बारे में मैं आपको कुछ बातें बताता चलूं। जनरल भी रह चुके हैं देश के। देश की जो अभी सेना अत्याधुनिक हथियारों से लैस हुई है, उनके पीछे हमारे देश के पहले वीर पुरुष, हमारे देश के जो CDS रहे हैं पहले, जनरल बिपिन रावत साहब का ही योगदान रहा है। जनरल बिपिन साहब का मध्य प्रदेश से भी एक विशेष नाता रहा है। जनरल रावत साहब ने जो रक्षा और प्रबंध की पढ़ाई की वो डीएवीवी से की है। आईएमए मिलिट्री स्कूल देहरादून देहरादून से तो इन्होंने पढ़ाई की ही है, लेकिन इंडियन मिलिट्री एकेडमी देहरादून के बाद रक्षा और प्रबंध की पढ़ाई इन्होंने डीएवीवी से भी की है। जनरल रावत साहब की जो ससुराल है वो भी सोहागपुर में है। सोहागपुर की जो राज परिवार से संबंध रखने वाली मधुलिका सिंह जी, वो उनकी पत्नी थी। कल जब तमिलनाडु के कुन्नूर इलाके में MI17V5 Helicopter जब क्रैश हुआ था तो उसमें से चौदह में से तेरह लोगों की मृत्यु हुई थी, जिनमें हमारे CDS जनरल बिपिन रावत साहब और उनकी पत्नी मधुलिका सिंह भी शामिल थी। सीहोर के धामंदा के एक जवान जितेंद्र कुमार सिंह भी उसमें शहीद हो चुके हैं और एक ग्रुप कैप्टन वरुण सिंह जो थे वो अभी जीवित हैं और अपने जीवन और मृत्यु के बीच संघर्ष कर रहे हैं और हम ये पूरी आशा करते हैं कि वरुण सिंह जी सकुशल वापस लौटेंगे। तो एक श्रद्धांजलि सुमन हम जनरल बिपिन रावत साहब को अर्पित करेंगे। चलिए मैं आपको आगे दिखाता हूं कि आखिर CDS क्या है, Chief_of_Defense_Staff जो हैं वो किस प्रकार काम करते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं यहां पर कि CDS क्या है। सवाल उठता है कि CDS क्या है। तो केंद्र सरकार ने रक्षा मंत्रालय में, केंद्र सरकार ने क्या किया, रक्षा मंत्रालय में पांचवें विभाग के रूप में, यानी चार विभाग पहले से कार्यरत थे, केंद्र सरकार ने रक्षा मंत्रालय में पांचवें विभाग के रूप में Chief_of_Defense_Staff यानी CDS एवं सैन्य मामलों के विभाग के निर्माण को मंजूरी दी थी तथा जनरल बिपिन रावत साहब को देश के पहली Chief_of_Defense_Staff नियुक्त किया गया था। ये हैं जनरल बिपिन रावत साहब। और बिपिन रावत साहब के नीचे देखिए Gurukulam Indore ने लिखा है, देश के वीर सपूत को श्रद्धांजलि। Gurukulam Indore ने कल भी उन्हें नम आंखों के साथ श्रद्धांजलि दी थी और मैं आप सभी से एक बार प्रार्थना करता हूं कि आप इस दिवंगत आत्मा की शांति के लिए जरूर प्रार्थना कीजिएगा। ये देखिए CDS जो है ये एक चार स्टार जनरल अधिकारी होगा जो सभी तीनों सैन्य सेवाएं यानी थल सेना, नौसेना और भारतीय वायुसेना के मामलों में रक्षा मंत्री के प्रधान सैन्य सलाहकार के रूप में काम करेगा। रक्षा मंत्री के सैन्य सलाहकार होते थे। ये देखिए यहां पर हम उनका लोगो भी लेके आए हैं, ये आपको चार स्टार भी यहां पर दिखेंगे। अगली स्लाइड पर मैं बढ़ता हूं। आवश्यकता, आखिर क्या आवश्यकता पड़ गई थी हमें CDS की? CDS बनाने के पीछे, हमारे देश में जो CDS का पद बनाया गया है उसके पीछे क्या आवश्यकता थी, क्यों हमने CDS का पद बनाया था? तो यह है कारगिल युद्ध के समय। कारगिल युद्ध कब हुआ था भाइयों? 1999 में हुआ था। हमने ऑपरेशन विजय चलाया था और पाकिस्तान के नापाक इरादों को हमने मात दी थी। तो कारगिल युद्ध के समय, जिसको हम 26 जुलाई को विजय दिवस मनाते हैं, याद रखिएगा। तो कारगिल युद्ध के समय भारतीय सेनाओं के मध्य एकीकरण की समस्या सामने आई थी। हालांकि भारत वो युद्ध जीत गया था। एकीकरण यानी समन्वय, तीनों सेनाओं के बीच में कोऑर्डिनेशन में एक कमी दिखाई दी थी, जबकि भारत वो युद्ध जीत चुका था। लेकिन उस कोऑर्डिनेशन की कमी को दूर करने के लिए हमने एक CDS पद की आवश्यकता को महसूस किया था। अगले पॉइंट की ओर मैं बढ़ता हूं। इस युद्ध की समीक्षा समिति, यानी इस युद्ध के बाद एक समिति बनाई गई थी सरकार द्वारा इसकी समीक्षा करने के लिए। तो इस युद्ध के बाद जो समिति बनाई गई थी उसने अपनी रिपोर्ट दी, तो उसने भी एकीकरण की समस्या को रेखांकित किया था कि हां, तीनों सेनाओं के बीच कोऑर्डिनेशन की कमी थी। अंतरराष्ट्रीय सेनाओं के साथ भी हम कई बार क्या करते हैं, युद्ध अभ्यास करते हैं, जैसे सूर्य किरण हो गया, सिम्बॉक्स हो गया, कितने सारे हम सेना अभ्यास करते हैं। तो उन बेहतर समन्वय के लिए दूसरी अंतरराष्ट्रीय सेनाओं के निर्णय लेने के लिए भी क्या पद आवश्यक बताया गया था? CDS का पद आवश्यक बताया गया था। भारत की भौगोलिक स्थिति अत्यधिक विविधता वाली है, कहीं पेड़ है, कहीं पहाड़ है, कहीं रेगिस्तान है। तो इस विविधता वाली स्थिति में इसके अतिरिक्त नए प्रकार के युद्ध जैसे साइबर स्पेस युद्ध आ रहा है। अब देखिए कितनी, मैं आपको एक महत्वपूर्ण बात बताता हूं कि हमारे दिवंगत परम श्रद्धेय पहले CDS जनरल बिपिन रावत साहब ने अपने जाने के एक दिन पहले ही आर्टिकल लिखा था न्यूज़पेपर में कि हमें पाकिस्तान और चाइना के साथ जैविक युद्ध के लिए तैयार रहना होगा। तो ये साइबर युद्ध, जैविक युद्ध की स्थिति में भी सेनाओं के बीच बेहतर समन्वय स्थापित करेगा कौन? CDS. आज जो हमारी सेना अत्याधुनिक शस्त्रों से लैस दिखती है, एयर स्ट्राइक और सर्जिकल स्ट्राइक जो हम करते हैं उनमें भी CDS की एक महत्वपूर्ण भूमिका होती थी। प्रशिक्षण, लॉजिस्टिक्स एवं परिचालनों के साथ साथ खरीद जो हम करते हैं, किसकी?
हमारे हथियारों की, हथियारों को खरीदों को प्राथमिकता देने में संयुक्त रणनीति अपनाने के लिए, समन्वित प्रयास करने के लिए देश लाभान्वित हो सकेगा। इनकी सभी आवश्यकताएं एक दो तीन चार पांच, ये आवश्यकता महसूस की गई थी CDS के पद के लिए। तो फिर हमने CDS का पद बनाया था। कैसे बना CDS का पद? आवश्यकता महसूस हो गई, अब आगे की प्रोसेस क्या है? इसके निर्माण की सिफारिश 2001 में मंत्रियों के एक समूह ने की थी। मंत्रियों का एक समूह जिनको हम क्या कहते हैं, जीओएम यानी ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स। अभी कुछ समय पहले आप लोगों को याद होगा कि जीओएम आपने सुना था। जीओएम कब सुना था संसद में? जीओएम आपने सुना होगा राफेल के। राफेल के मामले में जब विपक्ष सत्ता पक्ष पर लगातार हमला बोल रहा था, तब यह मांग की जा रही थी कि एक जीओएम समिति बनाई जाए। एक ग्रुप ऑफ मिनिस्टर समिति बनती है जो क्या करती है, एक ग्रुप ऑफ मिनिस्टर समिति जो बनती है वो संसद में ऐसे मामले जिन पर विशेष गहन चिंतन की, वो विशेष गहन आपको बातचीत करने की जब आवश्यकता होती है और जब ऐसे मामले हो जाते हैं जहां पर विशेष गहन जांच की आवश्यकता होती है, तो फिर यहां पर एक ग्रुप ऑफ मिनिस्टर समिति बनती है। तो इसके निर्माण की सिफारिश भी देखिए, सबसे पहले उन्नीस सौ निन्यानवे में हमने क्या किया था, कारगिल युद्ध जीता, तब उसकी समीक्षा के लिए समिति बनी। उसने भी यह बताया कि हमको एक रूपता की कमी दिखी, कोऑर्डिनेशन की कमी दिखी तीनों सेनाओं में, तो हमको क्या बनाना चाहिए, CDS बनाना चाहिए। तो एक समिति बनी ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स की 2001 में, जिसमें कारगिल समीक्षा समिति जो उन्नीस सौ निन्यानवे में बनी थी कि रिपोर्ट का अध्ययन करने का काम सौंपा गया। कारगिल समीक्षा समिति ने जो अपनी रिपोर्ट दी थी उसका अध्ययन करना काम था किसका, ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स का, जो दो हजार एक में बनाई गई थी। समूह ने क्या सिफारिश दी? समूह की सिफारिशों के बाद CDS पद के निर्माण हेतु उसने कहा कि CDS पद का निर्माण होना चाहिए ग्रुप ऑफ मिनिस्टर ने, तो उसके निर्माण हेतु 2001 के बाद 2002 में सरकार ने एक एकीकृत रक्षा स्टाफ बनाया, एकीकृत रक्षा स्टाफ बनाया जो CDS के सचिवालय के रूप में काम करेगा, CDS के सेक्रेटरिएट के रूप में काम करेगा। 2012 में CDS पर आकांक्षाओं को आशंका जो थी कि बनेगा या नहीं बनेगा, तो 2012 में CDS पर जो आशंका थी उनको खत्म करने के लिए एक नरेश चंद्र समिति बनी। प्रश्न बन सकता है प्री में या मेंस में थ्री मार्कर में कि एक नरेश चंद्र समिति बनी। नरेश चंद्र समिति ने स्टाफ कमेटी के स्थायी अध्यक्ष की नियुक्ति की सिफारिश की, स्टाफ कमेटी के स्थायी अध्यक्ष की नियुक्ति की सिफारिश की। प्रधानमंत्री मोदी ने 2019 में Chief_of_Defense_Staff का पद बनाने की घोषणा की। किसने? प्रधानमंत्री मोदी जी ने। और 2020 में जनरल बिपिन रावत को पहला CDS बनाया। यह थी पृष्ठभूमि कि किस प्रकार यह पद बना था। अगला है संबंधित प्रावधान क्या है, CDS से संबंधित प्रावधान क्या है। एक संवैधानिक प्रावधान देना बहुत आवश्यक होता है ताकि मजबूती के साथ उस पद को खड़ा किया जा सके। तो CDS का वेतन और अतिरिक्त सुविधाएं अन्य सेना प्रमुखों के बराबर होगी। तीनों सेना प्रमुख थल जल वायु उनके सेना प्रमुखों के बराबर होगी इनकी सुविधाएं और वेतन। किसी सेना प्रमुख को CDS बनाए जाने पर, यदि किसी सेना प्रमुख को CDS बनाया जाता है, आयु सीमा का नियम बाधा न बने। यदि किसी सेना प्रमुख को ही बनाया जाना पड़े CDS, तो आयु का मैटर नहीं आए बीच में कि इनकी एज ज्यादा हो रही है, तो उसके लिए CDS की अधिकतम आयु पैंसठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर रह सकेगा। CDS कब तक? पैंसठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर रह सकेगा, यह बनाया गया। वर्तमान में सेवा प्रमुख अधिकतम बासठ वर्ष या तीन वर्ष के कार्यकाल, दोनों में से जो पहले हो तक अपने पद पर रह सकते हैं। तो हमारे थल जल वायु सेना के जो अध्यक्ष हैं वो या तो बासठ साल पहले उम्र हो जाए तब तक अपने पद पर रहेंगे, या तीन साल तक अगर वो अपने पद पर हैं तब तक अपने पद पर रहेंगे। लेकिन यदि उनको ही बनाया जाना पड़ा तो कैसे बनाओगे आप? तो इसके लिए यहां पे बासठ की बजाय पैंसठ कर दिया CDS में कि ये इसके बाद भी तीन साल तक CDS बने रह सकते हैं। अगला है CDS सेवानिवृत्ति के बाद यानी रिटायरमेंट के बाद किसी भी सरकारी पद को धारण करने का पात्र नहीं होगा, ताकि कोई संवैधानिक प्रलोभन देकर या किसी प्रकार का संवैधानिक पद का बाद में प्रलोभन देकर काम नहीं करवा सके। साथ ही उसे सेवानिवृत्ति के पांच वर्षों बाद तक बिना पूर्व स्वीकृति के किसी निजी रोजगार की अनुमति भी नहीं होगी। यानी वो क्या करेगा, जब वो CDS रिटायर्ड हो जाएगा तो वो कोई सरकारी नौकरी नहीं कर सकता, और यदि वो रिटायर्ड हो गए हैं उसके पांच साल तक बिना अनुमति के वो कोई निजी रोजगार भी नहीं कर सकता। CDS क्या है? रक्षा मंत्रालय के तहत नवगठित सैन्य मामलों के विभाग। रक्षा मंत्रालय के तहत पहले ही चार विभाग थे, CDS बनाया गया और एक बहुत नया विभाग बनाया गया जो रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आता है। याद रखिएगा प्री में क्या था? सैन्य मामलों का विभाग, department of military affairs DMA, रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है, के सचिव के रूप में कार्य करेगा कौन? CDS. अगला है CDS के कार्य क्या क्या होंगे। अभी तक प्रावधान देख लिए, कैसे बनाया ये देख लिया, अब हम देखेंगे कि कार्य क्या है। कार्य है CDS सेना के तीनों अंगों के मामलों में, तीन अंग थल जल वायु। CDS सेना के तीनों अंगों के मामले में रक्षा मंत्री के प्रमुख सैन्य सलाहकार के रूप में काम करेगा। रक्षा मंत्री को सलाह देगा वो तीनों सेनाओं के संबंध में, लेकिन इसके साथ ही तीनों सेनाओं के अध्यक्ष रक्षा मंत्री को अपनी सेनाओं के संबंध में परामर्श देते रहेंगे। जैसे CDS तो तीनों सेनाओं के मामले में रक्षा मंत्री को परामर्श देता रहेगा, लेकिन थल जल वायु सेना के जो स्वयं के अध्यक्ष होते हैं जैसे जनरल, एडमिरल और क्या कहा जाता है वायुसेना को एयर चीफ मार्शल, तो ये लोग भी अपनी सेना के संबंध में क्या कर सकेंगे, ये लोग भी अपनी सेना के संबंध में रक्षा मंत्री को सलाह देते रहेंगे। CDS रक्षा मंत्री की अध्यक्षता वाली रक्षा अधिग्रहण परिषद और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी एनएस डोभाल जी की बात कर रहे हैं, और रक्षा मंत्री कौन है अभी हमारे? राजनाथ सिंह की अध्यक्षता वाली रक्षा नियोजन समिति। अब देखिए रक्षा नियोजन समिति कौन कौन, एक रक्षा मंत्री की अध्यक्षता वाली रक्षा अधिग्रहण परिषद। तो अगर यह प्रश्न आता है कि रक्षा अधिग्रहण परिषद की अध्यक्षता कौन करता है? रक्षा मंत्री। और रक्षा नियोजन समिति की अध्यक्षता कौन करता है? एनएसए यानी national security adviser Ajit Doval साहब।
का सदस्य होगा। इन दोनों का सदस्य कौन होगा? CDS तथा परमाणु कमान प्राधिकरण के सैन्य सलाहकार के रूप में भी काम करेगा। परमाणु कमान प्राधिकरण जो होता है, जो परमाणु बम से रिलेटेड होता है, उसके भी प्राधिकरण, उसके भी सलाहकार के रूप में कौन काम करेगा? CDS. अगला है अपव्यय में कमी, जो फालतू खर्चा, फिजूल खर्चा होता है, अपव्यय में कमी करके सशस्त्र बलों की लड़ाकू क्षमता बढ़ाने के लिए तीनों सेनाओं के सेवाओं के कामकाज में सुधारों को लागू करेगा। तीनों सेवाओं के कामकाज में सुधारों को लागू करेगा। ये CDS के क्या थे मित्रों? कार्य थे। अब यात्रा संबंधी प्रोटोकॉल, अब देखिए क्या हुआ, तमिलनाडु से के कुरनूल में जाते समय इनका MI17 विमान क्या हो गया था, जो हेलीकॉप्टर था वो क्रैश हो गया था। तो अब जब CDS यात्रा करने के लिए निकलते हैं तो उनके यात्रा संबंधी प्रावधान क्या होते हैं यह भी आपको पता होना चाहिए। तो देखिए छोटे से बताता हूं कि यदि CDS कहीं पर जा रहे हैं यात्रा पर, तो जाने से पहले इसकी सूचना रक्षा मंत्रालय व पीएमओ प्रधानमंत्री ऑफिस को दी जाती है। अगला है, जब कोई वीवीआईपी जैसे पीएम, रक्षा मंत्री या CDS हेलीकॉप्टर से यात्रा करते हैं तो वायुसेना सुरक्षा के मापदंडों का कड़ाई से पालन किया जाता है। अगला है, चॉपर से आधिकारिक यात्रा जाने पर, मतलब जो प्लेन होता है, चॉपर से आधिकारिक यात्रा कर जाने पर उनके साथ दो पायलट और स्टाफ ऑफिसर होते हैं। कई विशेष प्रक्रियाओं का पालन किया जाता है, दो पायलट होते हैं, याद रखिएगा। अगला है, सबसे अनुभवी पायलट को इन हेलीकॉप्टर को उड़ाने का मौका दिया जाता है। जो सबसे अनुभवी हो, जो हर परिस्थिति में प्लेन उड़ा सकते हो, इस प्रकार के अनुभवी पायलटों को यह प्लेन उड़ाने के लिए ट्रेन किया जाता है। और क्रू मेंबर का चयन भी ध्यान रखा जाता है। क्रू मेंबर यानी कि जो वहां पर दूसरी सेवाओं के लिए उपस्थित होते हैं। अगला है, हेलीकॉप्टर पर बैठने से पहले सुरक्षाकर्मी उनके साथ रहते हैं और हेलीकॉप्टर से उतरते समय जहां वे पहुंचते हैं वहां भी सुरक्षाकर्मी उनके साथ रहते हैं, यानी कड़ी सुरक्षा के साथ उनको लेकर जाया जाता है मित्रों। अब बात आती है फिर प्लेन कैसे क्रैश हो गया, तो देखिए कुछ लोग इसमें साजिश की बातें कर रहे हैं, लेकिन प्रथम दृष्टिया यह सामने आता है कि वेस्टर्न घाट पर अचानक से मौसम बदल गया और धुंध इतना आ गया कि पांच मीटर की विजिबिलिटी भी नहीं हो सकी और प्लेन उतार उतर नहीं पाया और सीधे ही जाकर क्रैश हो गया। ठीक है, ये इतनी यात्रा संबंधी प्रोटोकॉल के बाद भी देश ने एक वीर सपूत, एक ब्रिलियंट माइंड जो भारतीय सेना को भारतीय सेना को आधुनिकीकरण से जिन्होंने लेस किया, भारतीय सेना को जिन्होंने मजबूती प्रदान की, खुद जो जनरल रह चुके हैं उनको हमने खो दिया। अब देखिए MI17 Helicopter की जो बात की जा रही, कुछ लोग हेलीकॉप्टर के गुणवत्ता पर सवाल उठा रहे हैं, लेकिन वो गुणवत्ता पर सवाल उठाने वाला हेलीकॉप्टर नहीं है। MI-17V5 सबसे एडवांस एयरलिफ्ट विमानों में शुमार है। ये सबसे एडवांस एयरलिफ्ट विमानों में शुमार है। यह तेरह हजार किलो का भार लेकर उड़ सकता है। हेलीकॉप्टर में टर्बो सॉफ्ट इंजन लगा हुआ है, एक बहुत अच्छा इंजन लगा हुआ है। इन हेलीकॉप्टर्स का निर्माण कजान हेलीकॉप्टर्स ने किया है, जो रूस से संबंधित है। अब यह प्रश्न आ सकता है कि MI17 Helicopter का निर्माण किसने किया है, तो कजान हेलीकॉप्टर्स नाम की कंपनी ने किया है, जो कहां से संबंधित है? रूस से।
2008 में रक्षा मंत्रालय ने भारतीय वायुसेना के लिए, भारत ने इसका कब ऑर्डर दिया था? 2008 में रक्षा मंत्रालय ने भारतीय वायुसेना के लिए 80 हेलीकॉप्टर्स का ऑर्डर दिया था। कितने? 80। इनकी डिलीवरी साल 2011 से शुरू हुई थी और फाइनल यूनिट 2018 में दी गई। 18 तक सारी डिलीवरी है वो समाप्त हो चुकी है। अब हमारे पास सारे विमान आ चुके हैं। इसे विभिन्न स्थिति जैसे उष्णकटिबंधी, समुद्री जलवायु, साथ ही रेगिस्तानों में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। किसे? MI-17 Helicopter को। अगला है, यह विमान नाइट विजन यानी रात में भी उड़ सकता है, ऑनबोर्ड वेदर रडार। लेकिन यहां पर क्या हुआ था कि उसका एटीसी जो एयर ट्रैफिक कंट्रोल है उनसे संपर्क टूट गया और अचानक ही वेस्टर्न घाट में माहौल बदल गया, मौसम बदल गया। हम देखते हैं कि वो तो हॉट स्पॉट में आता है जैव विविधता के, अचानक ही वहां पर माहौल बदल गया और विजिबिलिटी एकदम ही कम हो गई। ऑटो पायलट सिस्टम से भी लेस है ये, ये ऑटो पायलट सिस्टम से भी लेस है। लेकिन परिस्थितियां ऐसी उत्पन्न हो गई मित्रों कि हमने एक, मतलब दुख की बात यह है कि मैं तो कह भी नहीं पा रहा हूं आपको कि हमने एक इतना अच्छा, कितने मतलब अच्छे अधिकारी को खोया है। इसका अंदाजा आप इससे लगा सकते हैं कि इस समय पूरी भारतीय सेना के साथ साथ विदेशी मीडिया भी ये लिख रही है कि इसकी भरपाई भारत के लिए आसान नहीं होगी मित्रों। अगला है, सिर्फ ट्रांसपोर्ट ही नहीं, इसका इस्तेमाल हथियारों और सैनिकों को पहुंचाने में भी किया जाता है। इसको हम हथियार और सैनिक भी पहुंचा सकते हैं। ये देखिए, हमले की क्षमता से लेस होता है MI-17 ट्रांसपोर्ट Helicopter. ये लंबाई चौड़ाई ऊंचाई दी है, टर्बोशॉफ्ट इंजन की बात की है। स्पीड 280 किलोमीटर प्रति घंटा इसकी हो सकती है। क्षमता 24 जवान या 12 स्ट्रेचर तक जा सकते हो, और ये तो 14 लोग ही जा रहे थे। 1500 किलो के हथियार ले जा सकता है। बम, रॉकेट, गन पॉस रूस के मास्को में डेवलप किया गया था। कजन हेलीकॉप्टर्स में बनकर तैयार हुआ है। दुनिया के 60 देशों में है ये हेलीकॉप्टर। और प्रधानमंत्री भी कभी कभार इस हेलीकॉप्टर से उड़े हैं, रक्षा मंत्री भी उड़े हैं, इसलिए हेलीकॉप्टर की गुणवत्ता में किसी प्रकार की कोई खराबी नहीं है। वो तो मालिकों मित्रों, हमारा दुर्भाग्य था देश का कि वो कि वो मौसम का बहाना मिल गया और हमारे देश ने एक वीर सपूत, सच्चे सपूत को खो दिया। तो ये था मित्रों, मैंने जो आपको बताया कि CDS क्या है, CDS कैसे काम करता है, हमें क्यों बनाया गया और आगे CDS का क्या काम हो सकता है, इस पर भी हमने चर्चा की है। तो युद्ध के समय समन्वय के लिए और भारतीय सेनाओं को सुसज्जित हथियारों से लैस करने के लिए उस समय CDS को बनाया गया था। आगे CDS कौन बनेगा इसके लिए अलग अलग नाम चल रहे हैं। कर्मवीर सिंह जी का नाम चल रहा है, जनरल नरवणे का भी नाम चल रहा है। लेकिन आगे CDS जो भी बने, हम यही कामना करते हैं कि वो भी देश के लिए उसी लगन मेहनत से काम किए जिस प्रकार BipinRawat साहब ने किया था। एक बार फिर हम दिवंगत आत्मा परम श्रद्धे हमारे पहले CDS Gen Bipin Rawat साहब को श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं और आगे के इसी प्रकार के वीडियो के लिए जो गुरुकुलम ज्ञान सीरीज के आते हैं, रोचक ज्ञान से संबंधित आते हैं, बने रहिएगा गुरुकुलम के साथ। एक प्लेलिस्ट इसमें डली होगी मेरे नाम की, रवि तोमर के नाम की, स्पोर्ट्स जीके के नाम की, Current affairs के नाम की, उसमें आपको सारे इस प्रकार के वीडियो मिल जाएंगे। तो इस प्रकार के वीडियो को देखने के लिए बने रहिएगा Gurukulam Indore के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।